नमस्ते बच्चों, आज हम क्लास ट्वेल्थ का एडवर्टाइजमेंट यानी कि विज्ञापन लेखन पढ़ने वाले हैं। क्लास ट्वेल्थ में विज्ञापन लेखन एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो लगभग चार नंबर का रहता है। अब सबसे पहले कि हम विज्ञापन जैसे अखबारों में देखते हैं, टीवी में देखते हैं, तो ये कैसे बनते हैं, ये सबसे बड़ी चीज़ है। तो पहले हमें ये समझते हैं कि विज्ञापन होता क्या है या क्या करता है। जैसे एडवर्टाइजमेंट जनता के लिए एक संदेश होता है जिनके माध्यम से कोई भी व्यक्ति, संस्थान या कंपनी किसी सेवा, सर्विस, प्रोडक्ट, वैकेंसी या इवेंट के बारे में जनता को जानकारी देता है। तो एड जो बनते हैं वो अपने प्रोडक्ट के लिए जनता में जानकारी देने के लिए कोई भी संस्थान बनवाता है। अब विज्ञापन जो है वो दो तरह के होते हैं, एक तो कमर्शियल, कमर्शियल जो बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करते हैं और बड़े लेवल के बनते हैं, ये बहुत बड़े और महंगे होते हैं। दूसरा है क्लासिफाइड। ये क्लासिफाइड जो है वो हमारा कोर्स कंटेंट है, तो हमारे लिए ये इम्पोर्टेंट है। क्लासिफाइड आम जनता के लिए होते हैं। क्लासिफाइड ऐड क्या होता है, कम से कम शब्दों में अधिक से अधिक जानकारी देने का कार्य करते हैं। इसमें कोई ग्रामर की स्पेशलिटी नहीं होती है। और ये कई तरीके के होते हैं। किस किस तरीके के होते हैं, जैसे एक तो होता है मैट्रिमोनियल यानी कि वैवाहिकी, लॉस्ट एंड फाउंड खोया पाया, सिचुएशन वेकेंट यानी कहीं पे कोई वैकेंसी है कोई संस्थान में, किसी ऑफिस में, तो वो अखबार में ऐड देते हैं कि हमें इन इन व्यक्तियों की आवश्यकता है। फिर एजुकेशनल, शैक्षिक, कोई एजुकेशन इंस्टीट्यूट है या कोई स्कूल है अपने लिए ऐड देता है। एकोमोडेशन, कहीं कोई रहने की जगह खाली है तो वो लोग इस तरह के ऐड देते हैं। फिर सेल एंड परचेज, कोई वस्तु बेचनी है, कोई खरीदनी है, जैसे गाड़ी वगैरह, इस तरह के ऐड हम अखबारों में रोज़ देखते हैं। फिर है टू लेट, टू लेट यानी कि कोई मकान किराए के लिए खाली है, टू लेट होता है किराए के लिए, मकान दुकान वगैरह उसके घरों पे लोग बोर्ड भी लगा लेते हैं टू लेट का, और जो बोर्ड नहीं लगाते वो अखबार में जो अफोर्ड कर सकते हैं वो अखबार में ऐड भी दे देते हैं। फिर है अदर्स, अदर्स में और अन्य चीज़ों के जो ऐड होते हैं। एक्चुअली क्या होता है, अखबार में एक कॉलम दिया जाता है हर चीज़ के लिए, और हर चीज़ के हर शब्द के पैसे होते हैं। अखबार में किस जगह पे हमारा ऐड छपेगा इस चीज़ के भी पैसे होते हैं। ऐड में कितने शब्द भरे हैं हमने, कौन-कौन सी जानकारी दी है, पर अक्षर पर शब्द ऐड में पैसे होते हैं। फिर एक फॉर्मेट, जैसे हम ऐड लिखना चाहें तो फॉर्मेट क्या रहेगा, पहला तो हमें ब्लॉक बनाकर ऐड लिखना है, ब्लॉक बनाना आवश्यक है। फिर हेडिंग, सबसे ऊपर हेडिंग होता है और एकदम साफ-साफ ताकि सबकी नज़र पड़े, और चाहे तो आप बोल्ड लेटर्स में उसको लिख सकते हैं। फिर होता है मेन कंटेंट, जैसे ये ऐड हमने ब्लॉक बना दिया, इसका यहाँ पे हेडिंग हो जाएगा, और उसके बाद यहाँ पे मेन बॉडी या उसका कंटेंट हो जाएगा कि हम किस चीज़ के बारे में ऐड दे रहे हैं। अब जैसे ऐड है, अखबारों में छपते रहते हैं तो मैं कुछ अखबार की कटिंग लाई हूँ आपको दिखाने के लिए। जिस ये है जिसमें कई तरह के ऐड दिए हुए हैं और आप देखिए जैसे यहाँ सर्विसेज़ का है, आवश्यकता यानी अपॉइंटमेंट्स है, बिजनेस है, इन सब चीज़ों के हैं। और एक और कटिंग लाई हूँ, दो अलग अलग अखबारों की कटिंग है मेरे पास। इसमें ये वर चाहिए, वैवाहिक ही है, वर वधू चाहिए, तो ये सारे ऐड हैं, फाइनेंशियल लोन है और इस तरह के ऐड बनते हैं। अब जैसे ये एक कॉलम बना के दिया है, ऊपर हेडिंग आ गया, इसके नीचे ये सारी डिटेल आ गई, ये है, ये कॉलम बना के दिया हुआ है, तो ये हेडिंग है और इसके नीचे सारी डिटेल है। तो इस तरीके से ऐड है। और हमने ये प्रकार देखे, हम ये सारे प्रकारों पे ऐड ड्राफ्ट करना सीखेंगे। इसलिए अब देखते हैं कि हम आगे आगे की क्लासों में इन सब पे ऐड बनाएँगे। Thank you.